गुड मॉर्निंग फ्रेंट्स कोई भी एक्जाम हो उसमें भारतिय और्थ विवस्था या इकनोमिक कहिए या इकनोमिक्स कहिए उससे सम्मंध ही ते कोस्चन का वेटेज बहुत अच्छा होता है और सब में इसी तरह के कुछ डाटा वारे कोस्चन होंगे कुछ थोरा बहु सब्सक्राइबО्थ से क्या इसका मतलब होता है सरकार मिलीची ख्यत्र दोनों का सवस्थित यानि दोनों कंपेट करेंगे किसमें बाजार में आर्थिक विकास के दिरिश्टि कौन से भारते किंथी कहां होती है तिये हम लोग कभेगा है डेवलोपिंग कंट्री गर्व से कहिए इंडिया इजे डेवलोपिंग कंट्री विकास कर रहा है भाई भारती यह अर्थ विवस्था का कौन सा छेतर है सखल है या सफल नहीं सखल राष्ट्री उत्पाद में सबसे अधिकी योगदान देता है वहीं यहां के लोग क्या कहते हैं भाई अच्छा काम और मोटा काम तो यह क्या है तो यह ओफिस वर किसको टरसरी सेक्टर जैसे बैंकिंग सेक्टर बीमा सेक्टर कम्मिनिकेशन अभी वर्तमान में साथ प्लस परसेंट हैं और सबसे कम जिसमें सबसे ज्यादा लोग लगे हुए हैं यानि किर्सी सेक्टर वर्तमान में तो यह 14 परसेंट के ही आसपास सिखुरा हुआ है करें बंद अर्थ विवस्था यानि क्लोजड इकनॉमी क्या है बताई यह ना तो भाग किरिसी में लगा हुआ है तो 54 परसेंट भारत में अधिक्तर बेड़ोजगारी यानि ओन इंपॉलाइमेंट है कहां तो सनरचनात्मक बेड़ोजगारी है यानि कि यहां का जो दिवस्था है उसके अधार भूत जी स्थिति है उसी में ही प्रोब्लेम हैं भारत में ब मลता किस परकार की बिरोशगारी की पर्दानता देखी जाती है तो वह काम हो या नौहलेकिन घर भर कि जो लोग हैं सब के सब लगे हैं परकसान हैं लग रहा है यहां है और कहा जा उनकार नारह ना बहुण राया प्रचन ने जबलजगारी का अर्थ है है यहां देखिए आप certain के कारेरत होना जा भी भारतिय किरिशी में देखी जाती है वरतमाल समय में देश में किस परकार की बिरुजगारी की समस्या गंभीर समस्या बनी हुई है तो पख़ोरा बेचने के लिए किसी अनपर्ष को कहिए तो वहाग जब से बेचेगा और परहे लिखे को तो गह दिया गया तब वह लोग जुत्ता फेगने पर उतारू हो जाते हैं कि परहे इसलिए परकोड़ा चांने के लिए और यह उसका परकोड़ा एमभीए वाला प तो अपर्याप उत्पादन जंदा मसीन ही खराब है तो उत्पादन कितना होगा वैस्वी करन यानि ग्लोबलाइजेशन का अर्थ क्या है विस्व क्या है गाउं है भिलेज को बतले किन क्या हुआ गाउं में एक बीमार सब बीमार तो इसका निगेटिव कुरोर न देखिए यानि घरेलू और्थ ब्यवस्था का वैस्वीक और्थ ब्यवस्था के साथ एक ही करन यानि कि सभी नदी जो पुरा दुनिया को माल लेते हैं नदी सभी नदी को जोर दिये आपस में निती आयोग गरीवी रेखा का नीरधारन पोसन अवस्थाओं के अधार पर नीरधारित करता है इसके अनुसार ग्रामीन चेतरों में 2400 केलोरी प्रति दिन से कम पराप्त करने बाले को गरीवी रेखा के नीचे माने जाते हैं नगर्य चेतरों के लिए यह केलोरी कितना है गाव में लोग अधिक मेंद करता है इस लिए उनको चाहिए अधिक खाना तो 2400 केलोरी, सहर में लोग तो है lot में चाहां स्तालक सता निछे उतरते ही यहार निर्धारन तो भुखुमरी का होना चाहिए था लेकिन दुख के बात है कि भारत में निर्धारन गरीबी कहा है निती-ायोग एकिसके सर्व perceptiğ cheek के अधार पर नीर्य धन्दा रेखा के नीचे के लोगों का आक्रन करता है तो राश्ट्रिय नमूना सर्वेक्षन संगठन राज एवं राश्ट्रिय अस्तर पर गरीबी का अनुमान लगाने के लिए निती आयोग किसके सुत्र का प्रयोग करता है तो डीटी लकर वाला क्या गरीबों में सबसे अधिक गरीब की मदद करना कुटिर जोती योजना सम्मधित है तो कुटिर में जोती लाएंगे कुटिर मने छोटा घर जोप्र या उसमें लाइट या निगावीन छेत्रों में गरीबी रेखा से नीचे जीवन व्यापन करने वाले परिवारों को अधिकूपोशन के कारण भारत का इथोपिया कहा जाता है इतना अच्छा गौरवपूर्ण किसको मिला है तो मध्य परदेश को कौन सा सुचकांक भारत में गरीबी रेखा की गरीबी की तीवर्था की माप के लिए सबसे उपयूक्त है तो बहु आवामी गरीबी सुचकांक वर्ल्ड डेवल्प्मेंट रिफोर्ट किसका वार्षिक प्रकासन है तो आई बी आर डी क्या नाम है आई बी आर डी या इसको कहिए वर्ल्ड बैंक ग्रूप मानों विकास सुचकांक यानि एच डी आई किस और सास्री की देन थी तो यह था महबूब उल्हक क्यों यह पांची फोड़ दीजिए तो जो दखीने सीजा के लोग थे लोग आए भाई परसे सब कुछ स्थोरे है मानों का विकास देखो देखो हमारे पास कितना बहुत चमता है हमारे पास यह थे हमने पास हो थे इसलिए हम तुम्हाने जीटीपी वेस को नो मानते हैं हम लोग बह पर लोग रहते हैं मानों विकास सुचकांग का अधार क्या है स्वास्त शिक्षा और जीवन अस्तर राज अस्तर यह मानों विकास रिपोर्ट जारी करने वाला प्रतम राज को न था तो भारत का इतोपिया यानि मध्य परदेश सनुख्त राष्ट विकास करक्रम यानि य इवन डी-पी की मानों विकास रिपोर्ट में भारत को कि स्रेमी में रखा गया तो मध्यम मानों विकास सुचकांग के अशार भारत के चार उचिततम वाले राज़ तो वर्तमान में तो ये सब नहां है सबसे अच्छा जो स्यक्षिन की विकास से भारत में एक नंबर पर मि केरल का नमबर आता है अब कहिए नौर्सिस्ट का राज इतना आगे सही बात है नौर्सिस्ट के जितने भी राज है जैसे केरल है मनी पूर है तिरपूरा है इन सब का है एच्डी आई भारत के किस राज में गरीबी का पर 30 सथ सबसे अधीक है तो भारत का सभसे गरीब राज उडिषा और उसका जीला था कारा रहा भारत में निर्धान्ता के सयुकुल क siz अधैfford तो परभार्र की उत्भोग वेया क्या धार पर यानि आप अगर दिन लेकर भी कोई समान खरिद लेते हैं तो आप गरीब न रहिएगा यह सत्व होगा कि भारत को परिभासित किया जाए किस अधार पर करेंगे भारत एक स्रम अधिक वाली और स्विवस्था यानि कि यहां पर स्रम स्वधक्ति बहुँ ज्यादा है अलबे विक्सित देशों में गरीबी का मुख्य कारण आए में असमानता है जैसे मुख्य सामबानी दुनिया के सबसे अमीर वेफ्थी होने का सपना देख रहे हैं और भारत की अबादी दुनिया के सबसे गरीब अबादी में आगे एक नंबर होने के पर के फिर्याक में है किसके दौरा भर्ष्टाचार की लड़ाई के लिए नागरिकों की मार्गदर्सिक क्या निकाली गई तो केंद्रिये स्वतर्गता आयोक के दौरा भारतिय अर्थ्व्यवस्था के उदारी करन का अगर दूत की से कहा जाता है तो नाम क्या है उनका वह वीतमंत्री थे डौक्तर मनमुहन सिंग को और मानविकासुच गांग के किसने बनाया था तो युएन डिपी ऐसी अर्थ्व्यवस्था को क्या करते हैं जिसका विशो या और निजी में कि सधार पर वर्गी कृत किया जाता है तो उद्धमों का स्वामित यानि अगर वह सरकार का है सबकुछ यानि सबकुछ पूरी जन्ता का मिलकर बनाया गया है तो वह सरकारी हो गया यानि पॉब्लिक परपटी है तो वह सरकारी है और किसी प्राइबेट एक आगे बढ़ते हैं अब हम लोग कुछ भारत के राष्ट्रीय आय से सम्मधित कोश्चन देखते हैं जैसे भारतीय आय में सरबाद्धी की योगदान किसका है तो भारत के आय में भी सरबाद्धी की योगदान टर्सरी सेक्टर का है यह भी निर्मान छितर तो दूसरा सेक्ट भारत की राष्ट्रीय आय का मुख्षूरत स्रीवाच्षेत्र है योजनाकाल में राष्ट्रीय आय में किस छेत्र का युगदान घटा है तो किसी का युगदान दीन परति दीन परसिंट वाई घटते जा रहा लेकिन अगर कूल कर कहेंगे तो वह बढ़ा है वर्थमान में भारत की राष्ट्रीय आय में किस छेत्र का सरवाथ की युगदान है तो स्यवाच्षेत्र जैसे जैसे अर्थीब्युस्था विक्षीत होते है तो तिर्तियक सिरेनी यानि तर्सरी सेक्टर का क्या होगा तो युगदान बढ़ते चला जाएगा कर एहां देखिए उन्हें 1950 एकाउन में भारत के स्कल घंळेल उत्पाद में पराथमिफ स्वहुतेृमी छेतर का एक छहतर का युगदान कितना था उस में तो उस समय 17% 31% और 50% युछत वाज स्वहने का युगदान कितना था जो परस्ट में राश्त्रिये नियाय दर्स यानी अस्थापना कभ ही थे उनिस पंचास में केंद्री सांखिय की संगठन यानी ँस त कि अस्थापना कभ ही उनिस से कावन और इसका है कहां तो यहां कलकत्ता में उफिस यह इसका राष्ट्रिये आये क्या है तो उत्पादन लागत पर निवल राष्ट्रिये उत्पाद वह राष्ट्रिये आये है भारत की राष्ट्रिये आये अनुमानित होती है केंद्रिये सांखी की संगठन द्वरा किस राज की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है तो वर्तमान में गुवा की है भारत में चालू मुल्यों पर प्रति व्यक्ति नियुंतम आय वाला राज तो दिहार प्रतिव्यक्ति आए 20 रुपिया थी यह सौर पर्थम किसने बताया था तो इनका नाम था दादा भाई नरोजी और उन्होंने किस सिध्धान्त का प्रतिपादन किया द्रेन ऑफ सिध्धान्त यानी दो थी ओफ ड्रेन मतलब इसमें क्या था कि भारा से जो पैसा है रिस रहा है इसका बहाओ है और यहां का पैसा कहां चला जा रहा है तो इंग्लेंड जा रहा है तो यह किसने पर्थिपादित किया तो दादा भाई नरोजी ने हिंदू सिराज महोते ने सोतंत्रता के पश्चाद देश की रश्रीय आये का अनुमान लगाने के लिए भारत ने रश्रीय समीति की अस्थापना कब की थी तो चार अगस 1949 को और वर्तमान में रश्रीय आये समंगों के गन्ना की सधार्प की जाती है तो अब यह बर गया है अब तो चलागी इसको पंडशुला कर दिये जाए भारत में रश्रीय आये कि सही गन्ना में आने वाले यह कठनाई है और मौद्रिक छेत्र अस्तित्र यानि कि जिसका कोई भैलू ही नहों चाहिए जो अंसंग असंग अठी छेत्र है यानि कोई इसका डाटा ही उप्लवद नहीं आप उसका अंदाज कैसे लगाओगे भारत में रश्रीय आये कि सही इसन गन्ना में कौन सी समस्या सामने नहीं आती है परियाप्त और सही सांगे की वीजियों की कमी ऐसा तो यहां के लोग यह उसके लिए स्केल ना है पैमाना नहीं है कि लोग पढ़े लिखे नहीं है ऐस पबर्वारत की रश्रीय योगदान च्शेटर स मंखेतर में मिलोग लगे हुए कि न कि ना किसके त्वरा की जाती है केंद्र संखिकी संगे द्वारा कि किसी देश की आर्थिक विर्धी की सरवाधिक उप्यूप्त माप है सकल गहेलू उत्पाद यानि जीडीप राष्ट्री आय का पड़िकलन की से को छोड़ कर और सभी तरीकों से किया जा सकता है तो सभी परकार की बचत कई योग तो ऐसा कोई है न प्रतिव्यक्ति आय निका किसी और उद्यों की अपेक्षा सिवाओं का पर्सेंट अधिक है यानि भारत में सवनिक दूरुप से किर्सी और उद्यों का जितना इंकाम है उससा अधिक के सेवा चेतर से इंकम होता है अमीरों के तुल्णा में गरीब बचत करते हैं तो अपनी आय की अपेक्षा छोट जाटे क्योंकि करीब का द ज्यादा पैसा खाने में गत्म हो जाता है भारत के सखल गहलु उत्पाद में नीचे दिए कौन सा छेतर भारत के सवखल्ग ठरीन उत्पाद यानि सफॉरण देता है तो शेक्र किसके बराबर होता है तो सवखल राश्टी उतपाद माइनस की नीवल रहंटी ज़ी टीप ऐक नटे air लिएद को आउनि निट नेशिनल प्रोडॉक्ट यानि एन एन पी तो क्या निकलेगा बीच में बीच में हरास यानि डिप्रेशन रगर घस मतलब कि जो समान को उत्वादन करने में उसमें खर्च आया जो उसका भाईलू घट गया खराब हो गया वही मुल हरास है राष्ट्री आय के मापन की विधी कौन सी नहीं है तो अब निवेस की विधी से राष्ट्री आय को नहीं माप सकते हो कौन सी पधिती राष्ट्री आय आकलन की पधिती नहीं है तो मैट्रिक्स पधिती राष्ट्री आय निकालने के लिए एनन पी में से किसे घटाया जाता ह है तो अपरतियक्ष कर्को घटा दिये जाता है और सबसाइडी को जोड़ दिये जाता है जी ओनक् से नेश्चानल प्रडॉक्ट निकालने के लिए किसको घटाया जाएका तो हरास के दोरा उन्तराश्ट्री समुंद्र यानी पानी में भारती मच्छवारों द्वरा पकड़ी गई मचली या कि तो बारत का है राश्ट्रिय आयोनुमान की गन्या कर्थे समय किसको ध्यान में रखना अब एक एक वर्स में उत्पादी सभी अंतिम वस्तु और सेवा यानि सर्विस के बदाबर और किसी राष्ट की राष्ट्री आये होती है उस पादन कारियों का योग फल यह उसका योग फल उसका क्या है तो राष्ट्री आये है किस छेतर से भारत में सकल राष्ट्री उत्पाद का सबसे बड़ा भाग परात होता है तो सेवा छेतर से तो हम लोग आज इकनोमिक्स का पहला पाट था असा करते हैं कि अच्छा लगए तो जरूर लाइक करें सियर करें कोमेंट करें और सब्सक्राइब करें